नमस्कार दोस्तों, CricketwithSachinBora में फिर से एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा तीसरा वीडियो जो है इस सीरीज़ का, जो भी मैंने बनाया है सीरीज़ की बेसिक से लेकर एडवांस तक। जो लोगों ने नहीं देखा है वो लोग स्टार्टिंग से देख सकते हैं। इस सीरीज़ में मैंने बेसिक डिफेंस, ड्राइव सभी चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ। तो आज मैं बताऊँगा straight drive, on drive और kabar drive, तीनों ड्राइव्स को कैसे मारना है और कौन सी बॉल में मारना है। ये सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हम बहुत बार गलती करते हैं कि गलत बॉल पर ड्राइव मारते हैं जिससे हम कैच आउट हो जाते हैं। तो ये सीखना आपको ज़रूरी है कौन सी बॉल में मारना है, जिससे कि आपका ड्राइव्स एकदम परफेक्ट जाए। दोस्तों अगर इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाना, ताकि इस तरह के आने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों बैटिंग का स्टांस सेम है, देख लीजिए मेरा एंगल कैसे बनाया, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बनाया था। इसमें भी ड्राइव्स हमेशा फुल लेंथ डिलीवरी में मारा जाता है। जो भी आपके फुल लेंथ एरिया में, यानी पैरों के आसपास की जो भी बॉल है फुल लेंथ डिलीवरी, उसमें ही मारा जाता है। उसी में अच्छा छक्का भी लगता है। वो आगे चल के यही जो ड्राइव है इसी को आप छक्के में कैसे कन्वर्ट करोगे वो भी मैं बताऊंगा अगले वीडियो में, लेकिन आज ड्राइव सिखा रहा हूँ। तो ड्राइव्स में क्या है, जैसे सिंपली आपने बैट, बैट को लिफ्ट करना है, इसमें सेम ड्रिल है वन और टू में ये जहाँ पे बॉल गिर रही है, जैसे बॉल माना आपके पैर के यहाँ पे गिर रही है लगभग, तो बॉल के पास में आपके लगभग उसके पास में आपका पैर जाना चाहिए। जहाँ पे बॉल गिर रही है उसके पास में आपका पैर जाना चाहिए। अगर आपका पैर उसके पास में नहीं गया, आपने दूर से ड्राइव मार दिया तो आपका एज लगने का चांस रहेगा और शॉट में ताकत नहीं लगेगी, अच्छे से नहीं जाएगा। तो जितना कोशिश हो सके बॉल के नज़दीक में जाओ और आगे का हिस्सा आपने इसको ऐसे झुकाना है, नीचे नीचे को झुकाना है, आपने ऐसे खड़े खड़े नहीं मारना ऐसे करके आगे झुकते हुए बैट का एंगल ऐसे ले जाके सीधा सीधा बल्ला लगाना एकदम से। ये बैक लिफ्ट आया, सीधा बैट रखा एकदम से। ये kabar drive है। अभी मैं आपको सारे शॉट्स खेल के बताऊंगा, लेकिन ये जानना ज़रूरी है कि बॉडी का झुकाव बॉल की तरफ इस तरह से होना चाहिए। ये आप एक दिन या दो दिन में नहीं होगा, इसको आपने कंटिन्यू ड्रिल करना पड़ेगा। वन ये टू थ्री इस तरह से सीधा बैट लास्ट में आना चाहिए। इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसमें हमेशा जो नीचे वाला हाथ है वो हल्का रहता है, इसमें ताकत नहीं लगाना है मारते समय नीचे वाले हाथ से। ये टॉप एंड आपका मजबूत रहेगा। ये वाला खाली गाइड करने के लिए होता है, हल्का सा ये ऐसे पकड़ने के लिए होता है, दो उंगली से ये, बाकी ये उंगली रहती है। इसमें ताकत पूरा इसका टॉप एंड का रहता है, ऊपर वाले हैंड का। इस तरह से आप इसको ड्राइव मारोगे। सेम इसमें straight drive है, straight drive में भी सेम इसके बगल में पैर और बिल्कुल पैरों के बाजू से ले जाते हुए बैट को लाना है। यहाँ से इस साइड से लाओगे तो बॉल यहाँ चला जाएगा आपका। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ बैक लिफ्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। बैट लिफ्ट होने के बाद सीधे इस तरह से सीधे सामने आएगा बैट। और सेम on drive में, on drive जो पैरों की बॉल, हमारे पैरों में बॉल आती है एकदम पैर के सामने, उस बॉल को या मिडिल की बॉल को भी कन्वर्ट करते हैं, लेकिन पहले पहले आपने सिर्फ पैरों की बॉल, जैसे ये है मेरे पैर यहाँ पे, यहाँ पे इस नज़दीक में जो एरिया में, इस एरिया में जो बॉल आएगी यहाँ पे, इस बॉल को आपने इस तरह से मुड़ के ऐसे कन्वर्ट, ऐसे on drive मारना है। तो तीनों ड्राइवों के लिए कंटिन्यू आपने प्रैक्टिस करनी है। पहले one two three, one two three, one two three. नज़र नीचे, जब बॉल गिर, जहाँ पर गिरती है बॉल की, बॉल पर नज़र वहाँ नीचे और ड्राइव सीधे सामने। ड्राइव मारते समय बैट का एंगल जब नीचे को लाते हो, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, तभी आपका ड्राइव अच्छा लगेगा। यहाँ से आते समय ये बैट इस एंगल में ही आएगा। अगर आपने बैट को ड्राइव मारते समय ऐसा कर दिया, सीधे खोल दिया तो कैच ऊपर उठ जाएगा। और गुड लेंथ की डिलीवरी में या शॉर्ट बॉल में आपने ड्राइव मारने की कोशिश की, जो गुड लेंथ या हाफ बॉल आती है, शॉर्ट पिच बॉल, वो क्या है, टप्पा खा के इतना ऊंचा आता है, इतना ऊंचा है, और आप उसको आगे कर रहे हो तो आपका बॉल कहाँ आएगा, ऊपर आएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे लगते ही ऊपर को कैच उठ जाएगा। इसलिए सिर्फ फुल लेंथ की जो भी डिलीवरीज हैं उनमें आप ड्राइव मारेंगे।
ये देखिए इस तरह से आपने खेलना है। पहले स्टार्टिंग में नज़दीक से खेलना है। ये देखिए ये गलत शॉट मारा, ऊपर उड़ गया, इसलिए मैं ये जानबूझ के किया हुआ है इस तरह से on drive. ये देखिए आपने इस तरह से प्रैक्टिस करनी है।